किसान भाइयों, मार्च के महीने में अगर आप सब्जी फसल लगा करके बढ़िया पैसा कमाना चाहते हो या फिर आप किचन गार्डनिंग, होम गार्डनिंग करते हो तो भैया आज की इस वीडियो में बताऊंगा कुछ ऐसी चुनिंदा फसलें जिनको आप मार्च के महीने में मेरे बताए अनुसार लगाते हो, मेरे बताए अनुसार वही बीज लेकर के लगाते हो तो भैया आपका एक तो उत्पादन है वो ज़्यादा से ज़्यादा निकलेगा। साथ ही साथ जब ये फसल तैयार होकर के बाज़ार में जाएंगी तो उस टाइम पर आपको इसके रेट जो है सबसे ज़्यादा मिलेंगे। दूसरा, इस वक्त की लगी हुई जो सब्जी फसलें हैं वो बहुत लंबे टाइम तक, मतलब कम से कम छः महीने से आठ महीने तक लगातार आपको हार्वेस्टिंग देती रहेंगी। तो दोस्तों आपसे मेरा निवेदन है, कृपया वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो के अंदर बताई गई एक एक जानकारी जो है बहुत ही बहुमूल्य है, बहुत ही लंबे एक्सपीरियंस के आधार पर आपको बताई गई जानकारियाँ। तो किसान भाइयों, krishi mitra चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत है। खेती संबंधी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा बेल नोटिफिकेशन को दबा लें, जिससे कि आने वाले में गन्ने की खेती संबंधित या अन्य खेती संबंधित जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए सबसे पहले अपन बात करते हैं कि मार्च के महीने में लगाने जाने वाली जितनी भी सब्जी फसलें हैं, अगर उनसे आपको लंबे टाइम तक हार्वेस्टिंग लेनी है, लगातार आपको उच्च क्वालिटी का उत्पादन लेना है, तो आपके खेत की अच्छे से तैयारी करनी होगी। तो किसान भाइयों, खेत की तैयारी बहुत ही ठीक ढंग से करनी होगी, तभी आपको एक अच्छा उत्पादन, शानदार उत्पादन अपनी सब्जी की फसलों से देखने को मिलेगा। क्योंकि किसान भाइयों, जो नींव होती है एक अच्छी उत्पादन की सब्जियों की, वो किसान भाइयों खेत की ठीक ढंग से तैयारी से ही रखी जाती है। आपको खेत में देसी खाद डालने होंगे, देसी खाद के साथ कुछ रासायनिक खाद डालने होंगे, जैसे कि डीएपी है, पोटाश है, यूरिया है। साथ ही जिन खेतों के अंदर नेमेटोड जैसी समस्या देखने को मिलती है तो बेसल डोज में आपको इसके अंदर इंसेक्टिसाइड जैसे कि कार्टाफाइडोक्लोराइड आती है, क्लोरेंटानेरीप्रोल आता है, फर्टेरा का, इन इंसेक्टिसाइड को खादों के अंदर मिला करके खेत में डाल देना है। खेत की अच्छे से जुताई कर लेनी है खेत की। फिर मैं बताऊंगा किस फसल को अपन को किस विधि से लगाना है, उस हिसाब से आप लगाते चले। चलिए बात करते हैं कि भैया मार्च की फसल में लगाई जाने वाली कुछ चुनिंदा फसलों के अंदर पहले नंबर पर कौन सी है। तो मैं कुछ चुनिंदा सब्जी फसलें बता रहा हूँ, उनके अंदर पहले नंबर पर आप रखिए टिंडा। जो देसी टिंडे आते हैं वो इस टाइम पर आप लगाइए, ज़्यादा क्षेत्र में ना लगा करके छोटे क्षेत्र में लगाइए। पहली बार आप लगाने जा रहे हैं तो भैया देसी खाद जो है वो अपने खेत के अंदर ज़रूर डालें। देसी खाद में जो है वर्मी कंपोस्ट मिल जाता है हर एक जगह पर, अच्छा वर्मी कंपोस्ट लगा करके वो डाल करके अपने खेत के अंदर जुताई करके कोई डीएपी जो है मेरा बताया गया रासायनिक खाद उनको डाल दीजिए। फिर उसके बाद देसी टिंडे का बढ़िया बीज जो है स्क्रीन के ऊपर चल रहा है, उनको लेकर के अपने खेत के अंदर लगा दीजिए। इस टाइम के लगे हुए देसी टिंडे जिनको किसान भाई हो वो जब तैयार होकर के बाज़ार के अंदर जाएंगे तो भैया उस टाइम पर मैं आपको श्योरिटी से बता सकता हूँ कि 90 से लेकर के 100 रुपये तक बाज़ार भाव आपको आसानी से मिल जाएंगे। आगे गर्मियों के अंदर सबसे ज़्यादा महंगी बिकने वाली जो है वो देसी देसी टिंडा होता है। अब बात करते हैं मेरी दूसरी फेवरेट सब्जी जो मार्च के महीने में लगाई जाती है, वो है करेला। देखिए मैंने करेला पिछली वीडियो के अंदर भी बताया था, फिर दोबारा बता रहा हूँ कि 15 मार्च से पहले पहले आप अपने खेत में करेला की बुआई कर लीजिए।
इस टाइम पर जो करेले होते हैं इसके अंदर खर्च बहुत कम आते हैं, केवल आपका जो बीज है उसी का खर्च आएगा और माहू मच्छर की दवा मारना होगा। इसके अलावा मेड़ निकालने, एक मेड़ की से दूसरे मेड़ की दूरी तीन फीट रखनी है। तीन फीट का जो गैप होता है इसके अंदर करेले की बेल फैल जाएगी। मेड़ की एक साइड में आपको लगाना है करेले का बीज और दूसरी जो साइड बचती है उसके ऊपर आपको इंटरक्रॉपिंग कर देनी है प्याज की। अगर आपके पास प्याज की नर्सरी इस टाइम पर तैयार हो तो आप प्याज लगा सकते हो। देखिए भैया, इस टाइम के ऊपर जो आप करेला लगा रहे हो उसका उत्पादन बहुत तगड़ा निकलेगा। आपको जो स्क्रीन के ऊपर करेले की वैरायटी इधर दिख रही है उनमें से कोई सा भी आप लेकर के आप इस टाइम पर करेला लगा लीजिए। एक तो करेला की डिमांड पूरे साल भर बनी रहती है और साथ ही करेले की आप अपनी छोटी मोटी जो भी आस के आसपास मंडी है वहाँ पर आप बहुत ही आसानी से बेच सकते हो और बीस रुपये से नीचे आपके बाजार का भाव करेले का नहीं जाता है। अब बात करते हैं तीसरी सबसे फेवरेट सब्जी की फसल की। मैं पहली बार जोर देकर के बोरा बता रहा हूं कि आप इस समय पर बैगन की बुआई कर लीजिए। बैगन को कभी भी हल्के में मत लेना। जो किसान भाई बैगन को हमेशा लगाते हैं वो सबसे ऊपर मानते हैं खेती में। बैगन ने अभी एक महीने पहले अपनी ताकत दिखाई थी, लगातार पचास रुपये किलो का रेट मिला था बैगन का। जब इसके रेट आ जाते हैं तो यह किसी भी फसल को नहीं जाने देता, सब इसके नीचे रहते हैं। बैगन को आज लगाओ, एक साल तक लगातार इससे हार्वेस्टिंग लेते रहो। बेसिस इसके अंदर दो प्रॉब्लम आती है, एक फ्रूट बोरर और दूसरा शूट बोरर, मतलब तना छेदक इल्ली और फल भेदक इल्ली। उससे अगर आपने अपनी बैगन की फसल को बचा लिया तो भैया पैसे तो इसके अंदर इस तरीके से आते हैं जैसे बारिश होती है। तो इस टाइम पर आप बैगन की ज़रूर बुआई कर लीजिए। देखिए भैया, मार्च के महीने में अपन जो ये सब्जी फसलें लगाने जा रहे हैं उनको आप लगा तो लोगे, लेकिन पैसा वही किसान कमाएगा जिनको पता होगा कि इनके अगर आगे चलकर जो बीमारियां लगेंगी उन बीमारियों को टाइम के ऊपर डिटेक्ट कर लेगा और उनको कंट्रोल कर लेगा, वही किसान बढ़िया पैसे कमाएगा। इसके लिए आपको करना है अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर प्लांटिक्स ऐप को डाउनलोड कर लेना है या अन्य भी कई ऐप आते हैं किसान भाइयों। इसके अंदर आप फोटो मैप से स्कैन करके कुछ सेकंड के अंदर आप पता पा जाएंगे इस खेत के अंदर कौन सी बीमारी लगी है और इसके जैविक नियंत्रण और रासायनिक नियंत्रण मिल जाएंगे और साथ ही पता चल जाएगा कि आप कौन सा इंसेक्टिसाइड कीटनाशक यूज़ करोगे वो आपके आसपास किस दुकान में मिलेगी। इसके अलावा और भी इसके अंदर एक बेहतरीन फीचर है उर्वरक कैलेंडर जैसे कि आता है। उर्वरक कैलेंडर की मदद से हम बुआई से लेकर के कटाई तक हमें अपने फसल के अंदर कितनी मात्रा में एनपीके की डोज देनी है वो भी पता चल जाएगा प्लांटिक्स ऐप में। साथ ही इसके अंदर एक और शानदार फीचर आता है समुदाय का। समुदाय की फीचर की मदद से हमारी जो फसल के अंदर बीमारी लगी है, हमने अपनी फसल का फोटो खींच के अपलोड कर दिया तो आसपास के जो किसान भाइयों किसान भाई हैं वो भी देखेंगे और आपको एक्सपर्ट जवाब भी देंगे। जो जुड़े हुए हैं वो आपको रिप्लाई करेंगे और आपका समाधान करेंगे। किसान भाई, ये प्रमोशन वीडियो नहीं प्लांटिक ऐप्स का, मैं भी इसको यूज़ करता हूँ खुद भी, काफ़ी अच्छा रिजल्ट इसका है। तो आप एक बार ज़रूर इसको इंस्टॉल कीजिए प्लांटिक ऐप्स को। इसमें मौसम की भी हमें सटीक जानकारी देखने को मिल जाती है इस ऐप में।
तो भाइयों, आपको अपनी सब्जी फसल की बढ़िया उत्पादन चाहिए, लंबे टाइम तक हार्वेस्टिंग चाहिए, तो आज ही आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन या आईओएस फ़ोन के अंदर प्लांटिक्स ऐप्स को डाउनलोड कर लीजिए। इसको डाउनलोड करने के लिए या तो आप प्ले स्टोर पर जा कर के डाउनलोड कर सकते हो या फिर किसान साथियों आप ऐप स्टोर जो है एप्पल का उसमें डाउनलोड कर सकते हैं। यह प्रमोशन वीडियो नहीं है, फिर से मैं एक बार कह रहा हूँ, ये मैं निजी अनुभव से बता रहा हूँ, काफ़ी बेस्ट रिजल्ट है। अब बात करते हैं चौथी फेवरेट सब्जी की फसल के ऊपर। देखिए दोस्तों, मैंने जनवरी के ऊपर बताया था, फरवरी में बताया था, आपको जा रहा हूँ बता रहा हूँ कि दोबारा से एक भिंडी की बोआई कर लीजिए। भिंडी जो है ना जनवरी के अंदर जिन किसानों ने लगाई थी सबसे ज़्यादा रेट ले गए। फरवरी में जिन किसानों ने लगाई थी वो भी ज़्यादा रेट लेंगे। मार्च के महीने में जो किसान लगाते हैं उनको थोड़ा शुरुआती चरण में रेट हल्के कम मिलेंगे, एक बार कम रेट मिलेंगे, लेकिन क्योंकि लगातार जो है भिंडी की सब सप्लाई बहुत ज़्यादा बाजार में हो रही होती है जनवरी और फरवरी वाली, लेकिन ये कम रेट लगातार बाजार के अंदर नहीं रहेंगे। आपको दोबारा से भिंडी का वही रेट मिलेंगे जो जनवरी महीने के अंदर लगाई गई किसानों को मिले थे। दूसरा, जनवरी और फरवरी के अंदर जिन किसानों ने भिंडी की बुआई की थी उनके पौधे इतने ज़्यादा ग्रोथ नहीं कर पाते हैं, उनका उत्पादन इतना नहीं निकल पाता जितना उत्पादन इस टाइम पर जो भिंडी आप लगाओगे उनका निकलेगा। उनकी तुलना में आपके जो पौधे होंगे वो चौड़े होंगे, उनकी पत्तियाँ चौड़ी होंगी और वो जल्दी ग्रोथ कर जाएंगे। आगे जून और जुलाई के अंदर भिंडी का दोबारा से जो रेट है वो आसमान को छू लेता है, वो इसी टाइम की लगी हुई भिंडी आगे तक का सर्वाइव कर पाती है। इसके अलावा आप लगाइए भैया खीरा। अब खीरों को भी आप ज़मीन के ऊपर लगाइए। देखिए इस टाइम के अंदर जो मैं सब्जी फसलें बता रहा हूँ, कोई भी बेल वाली फसल विशेषकर जो है उनको आप नीचे ज़मीन के ऊपर लगाओगे तो आगे जब लगातार गर्म हवाएं चलेंगी, लू चलेंगी, उससे आपकी फसल कहीं ना कहीं बची रहेगी। और जब लगातार पानी की ज़रूरत पड़ेगी, लगातार सिंचाई की आवश्यकता पड़ेगी, तो ऊपर अगर हमारी बेल फैली रहेगी तो नीचे से हमारी जब आप फसल के अंदर सिंचाई करेंगे तो जो नमी है वो काफ़ी दिन तक चलेगी। तो भैया आप खीरे के अंदर को भी नीचे लगाइए। खीरे के अंदर भी आपको क्या करना है, वही मेड़ निकाल लेनी है। एक मेड़ से दूसरे मेड़ की दूरी है वो दो से तीन फीट रखनी है दूरी, और इन मेड़ के ऊपर आपको एक साइड पर खीरा लगा देना है और दूसरे साइड में अगर आप कर सको तो इंटरक्रॉपिंग बता रहा हूँ, बहुत शानदार, उसके अंदर दूसरे हिस्से के अंदर आप मिर्ची बो दीजिए। देखिए मिर्ची और खीरा जो है, और या तो फिर खीरा और प्याज, इन दोनों का जो मिक्स कॉम्बिनेशन है, जो इंटरक्रॉपिंग है वो बहुत ही सेट होता है, कामयाब होता है। तो आप इस टाइम पर खीरा भी लगा सकते हैं। इसके अलावा अगली जो हमारी फेवरेट फसल है हरी मिर्च। अब हरी मिर्च जो है पूरे साल के अंदर तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन हरी मिर्च की आवश्यकता पड़ती है। रही बात हरी मिर्च के रेट की, तो पूरे गर्मी के अंदर हरी मिर्च के रेट डाउन चल रहे होते हैं। जैसे ही बाजार के अंदर थोड़ी सी इसकी सप्लाई बढ़ जाती है, दस पाँच रुपये इसके रेट कम हो जाते हैं। फिर आप देखोगे हो सकता है दस बीस दिन के बाद इसके रेट जो है वो हाई ऊपर चले जाएंगे। मेरा मानना है कि अगर सब्जी फसल के अंदर आपको कामयाब होना है तो मिर्च आपको लगातार कंटिन्यू पूरे साल भर अपने खेत के अंदर रखनी होगी।
जैसे ही आगे चलकर जब बरसातों का दौर चालू होता है उस टाइम पर मिर्ची का जो बाज़ार भाव होता है आपको पता है कि लगभग 80 से 100 रुपये किलो तक भी पहुंच जाता है। वो इसी टाइम की लगी हुई जो मिर्च होती है वही उस टाइम तक पर सही सर्वाइव कर जाती है, तो मिर्ची ज़रूर लगा लीजिए। इसके अलावा हमारी एक और फेवरेट फसल है ग्वार फली। ग्वार फली के मैं पिछले भी वीडियो में बता चुका हूँ जनवरी फरवरी में, फिर बता रहा हूँ मार्च के अंदर आप जल्दी से जल्दी जितना जल्दी हो सके ग्वार की फली लगा लीजिए, सब्जी वाली जो ग्वार फली होती है। अब ग्वार फली जो है ना, इसके रेट कभी भी कम नहीं होते, इसके अंदर खर्च बिल्कुल नाम मात्र आता है, ना के बराबर खर्च लगता है, किसी भी बीमारी भी नहीं लगती है। बस आपके खेत में जितने अंदर उर्वरक शक्ति होगी उतनी जल्दी आपकी ग्वार फली जो है स्टार्ट हो जाएगी, उतनी लंबी और हरी भरी ग्वार फली होगी और आगे जाकर मंडियों के अंदर रेट भी उतने अच्छे मिलेंगे। इससे अगली हमारी जो फसल है वो टमाटर है। टमाटर देखिए, पिछले साल आप लोगों ने देखा था कि टमाटर के जो रेट थे दो सौ ढाई सौ रुपये किलो तक गर्मियों में पहुंच गए थे। हो सकता है आपकी बिजाई ज़्यादा हो जाए, लेकिन फिर भी जो टमाटर है ना, इसको बार बार बोलता आ रहा हूँ कि रेट के ऊपर कभी विश्वास मत करना। इसके रेट हो सकता है आज दस रुपये किलो हो सकता है, पाँच दिन के बाद वही जो है सौ रुपये किलो भी हो सकता है। इसके अंदर आपको कंसिस्टेंसी और पेशेंस बना करके रखना होगा। जो किसान इसको लगातार लगा करके रखते हैं वो जो रेट के ऊपर ध्यान नहीं देते हैं, उसको तो बस दिमाग में यही चल रहा होता है कि भैया मेरे को तो टमाटर तोड़ना ही तोड़ना है, वो इससे पैसा कमाते हैं। इससे अगली फसल है भैया लौकी। लौकी को आपको पता है कि लौकी के अंदर कोई ज़्यादा खर्च नहीं आता है। लौकी अगर बीस रुपये किलो का भी रेट मिल जाता है तो बहुत अच्छे पैसे बनते हैं। और इस टाइम की लगी हुई जो लौकी है उसको आपको खेत में नीचे लगाना होता है, उसको ऊपर चढ़ाने की आवश्यकता नहीं होती है। इसके अंदर आपको क्या करना है, आप डोरा निकाल लीजिए, एक डोरे से दूसरे डोरे के बीच की दूरी जो है आठ फीट रख सकते हो, दस फीट रख सकते हो। मतलब इसकी बेल जो है बहुत लंबी होती है, आपस में मिल जाती है, चौड़ी होती है। इसमें लगातार आपको क्या करना है कि जो डोरे आपने निकाली उनके अंदर आपको देसी खाद भर देना है। देसी खाद भर देने के बाद आपको बीज की बुआई कर देनी है। उसके बाद अगली फसल है गिलकी तोरी। बार बार बता रहा हूँ, गिलकी और तोरी इसके बाजार भाव कभी भी पूरे साल के अंदर कम नहीं होते हैं। इस टाइम की लगी हुई गिलकी तोरी जो है ना, वो जो बाजार के अंदर जाती है तो इस टाइम के ऊपर लगभग इसको तीस से लेकर के पचास रुपये किलो तक के बीज के रेट मिल जाते हैं फल के। तो इसके अंदर खर्च की बात करें तो नाममात्र खर्च आता है, इसको भी ज़मीन के ऊपर नीचे लगा देना है। वही आपको एक दूसरे दोरे से दूसरे दोरे के जो गैप है वो लगभग आपको छः से आठ फीट का रखना है। फिर अगली फसल बताते हैं भैया, आप इस टाइम पर लगाइए कद्दू की फसल। देखिए कद्दू बार बार मैं बोल रहा हूँ, मैं हर बार हर वीडियो के अंदर बोलता हूँ, कद्दू एक ऐसी फसल है जिसके अंदर दूसरी फसलों की तुलना में सबसे कम खर्च आता है। इसके अंदर आपको दो बेनिफिट मिलते हैं। हरा कद्दू आप बेच सकते हो, उस टाइम पर रेट कम मिल रहे हैं तो आप उसको छोड़ दीजिए, आप उसको पेड़ होने दीजिए, मोटा होने दीजिए, उसको आप हार्वेस्टिंग करके अपने घर में रख दीजिए, स्टोर कर दीजिए। जब बाज़ार के अंदर रेट मिल जाए उस टाइम पर आप बेच दीजिए। इसके जो रेट हैं, हो सकता है आज पाँच रुपये किलो है, हो सकता है आगे चलकर वही कद्दू आपका तीस रुपये किलो भी बिक जाए। पिछले साल या बिका भी था, आप जानते हैं किसान भाइयों।
तो भैया कद्दू को भी आप लगा सकते हो, कोहड़ी जिसको कहते हैं, इसका उत्पादन जो है आपका खेत अच्छा होगा, आपका बीज बढ़िया होगा तो बहुत ज़्यादा निकलता है। इसके अलावा आप पूरे मार्च भैया गोभी की बुआई कर सकते हो। गोभी के अंदर आप फूल गोभी बो सकते हो, पत्ता गोभी बो सकते हो। अभी आप देख रहे होगे कि गोभी है ना, पहले तो सीजनेबल आती थी हमारी मंडियों के अंदर, लेकिन अब लगातार दो तीन सालों से अपन देख रहे हैं पूरे साल भर जो है गोभी की फसल जो है वो तैयार होने लगी है। ऐसे ऐसे बीज आने, सिजेंटा कंपनी बना रही है, एडवांटा बना रही, कई कंपनी बना रही है। तो अच्छा बीज लेकर के कोई भी गोभी को बुआई कर लो। गोभी के अगर बीस से पच्चीस रुपये किलो मिल जाते हैं रेट तो गोभी से बढ़िया पैसे कमाए जा सकते हैं। अब बात करते हैं कुछ और बेल वाली फसलों की। तो इस टाइम पर आप अपने खेत के अंदर तरबूज की बुआई कर सकते हो, खरबूजे की बुआई कर सकते हो। जो तरबूज और खरबूज इस टाइम के ऊपर अभी चलने वाले हैं बाजार के अंदर, वो लगातार तो चलेंगे नहीं, वो जैसे ही शॉर्ट होंगे आगे चलकर जैसे गर्मी बढ़ जाएगी उस टाइम के ऊपर इस टाइम के लगे हुए जो तरबूज खरबूज है उनकी सप्लाई चालू हो जाएगी। एक बार तो दिसंबर जनवरी के लगे हुए खर तरबूज खरबूज टनल के अंदर लगाए गए थे, वो अब बाजार के अंदर चलेंगे, उनके रेट मिलेंगे। दूसरा जो अब मार्च के अंदर तरबूज खरबूज की बुआई होती है, इनको आगे चल कर के रेट मिलेगा। तो भैया आपके पास एक और बेस्ट विकल्प है कि तरबूज खरबूज की बुआई कर लीजिए। इसके अलावा बात करते हैं कि कुछ छोटे सब्जी फसलों की, छोटी जरूर है भैया, बहुत मोटे पैसा बना करके जाएंगे अगर अनुशासन पर करेंगे तो। इसके अलावा आता है हरा धनिया का। अब हरा धनिया आगे जैसे जैसे गर्मियाँ बढ़ती चली जाएंगी उनके अंदर जर्मिनेशन की जो समस्या है वो भी आपको बहुत ज़्यादा फेस करनी पड़ेगी। तो आपके पास मौका है, जितना जल्दी हो सके आप इस टाइम के ऊपर हरा धनिया की बुआई कर लीजिए। अब हरा धनिया जो है आगे लगातार देखोगे कि इनके जो बाजार भाव है वो बढ़ते चले जाएंगे। जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी वैसे वैसे हरे हरे धनिया की डिमांड बढ़ती चली जाएगी और बाजार के अंदर इसकी जैसी सप्लाई कम होगी वैसे इसके रेट हाई हो जाएंगे, बढ़ जाएंगे। तो आप हरा धनिया ज़रूर बोइए, चाहे छोटे से खेतों में बोइए। इसके अलावा मूली की बुआई कर लीजिए। देखिए मूली की भी जो है, मूली की जो डिमांड है ना वो आजकल पूरे साल भर बनी रहती है। मूली को आप लगा करके बढ़िया पैसे कमा सकते हो। ये छोटी फसलें, इसमें जड़ संबंधित कीड़े बहुत लगते हैं, जो आगे आने वाले वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप इसको रोक पाएंगे। इसके अलावा पालक की बिजाई कर सकते हो। भैया पालक को अभी बाजार के अंदर पूछोगे तो जो पालक के रेट है वो आपको बीस पच्चीस रुपये किलो मिलेंगे। पालक के अंदर खर्च क्या आया था, कुछ नहीं आया था यार, बीज का ही आया था। अब पालक भी आगे के जैसे गर्मी बढ़ती चली जाएगी, इसकी भी डिमांड आगे चलती चली जाएगी। पालक के अंदर आपको क्या करना है, पालक को जल्दी से जल्दी काटना होगा, अन्यथा इसके अंदर आगे चलकर ऊपर फूल आने लग जाते हैं, उसके अंदर जो बीज बनते हैं। तो पालक के अंदर यही सावधानी रखनी है, इसकी बिजाई कीजिए। जैसे ही पालक आपको ये लगे कि हाँ यार ये काटने लग हो जाए, उस टाइम इसकी कटाई कीजिए, बाजार में ले जाइए, दोबारा वह फूट आएगा। इसके अलावा भैया एक और शानदार छोटी फसल है लेकिन बहुत ज़्यादा पैसे देने का मादा रखती है, वो है पुदीना का। पुदीना की आप बुआई थोड़े से खेतों में ही आप लगाइए, पर ज़रूर लगाइए, बड़े हिस्से में लगाइए। पुदीने की डिमांड गर्मियों के अंदर होती है, गन्ने के जूस में, सब्जियों में। ये हुई हमारी कुछ फेवरेट फसलें सब्जी की, जिनको आप लगा करके बढ़िया उत्पादन निकाल पाएंगे। दूसरा, इसको बाजार भाव आप शानदार निकाल पाएंगे। अगर ये हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो किसान भाई गर्मी में सब्जियां लगाना चाहते हैं मार्च के महीने में, उनको काफ़ी आसानी हो जाए सब्जी लगाने की इस वीडियो के माध्यम से। तो किसान भाइयों धन्यवाद, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।